चार ब्रेड की स्लाइस और दो आम से पूरे परिवार के लिए ये अनोखी मिठाई सिर्फ़ आधे घंटे में बन जाएगा और टेस्ट में ये हलवाई से भी बेहतर बनेगा। तो मैं यहाँ पे चार ब्रेड स्लाइस को तोड़ के मिक्सी के जार में डाल दूँगी। ये मैंने व्हाइट ब्रेड ली है, इसे टेस्ट ज़्यादा बढ़िया आता है, लेकिन आप चाहे तो ब्राउन ब्रेड भी यहाँ पे ले सकते हैं। और इसके साथ में डालेंगे एक कप सूजी, एक चौथाई कप चीनी और दो हरी इलायची। और इन सबको पीस के पहले चूड़ा बना लेंगे। ये देखिए, सारे चीज़ें बहुत अच्छे से पिस चुका है। तो अब ये मैंने दो ऐसे पके हुए आम ली है और इसे मैंने अच्छे से धो के लिया है। तो अभी पहले इसके ऊपर से ऐसे काट लेंगे और इसे छीलना नहीं है, बस अंदर की पल्प हमें चाहिए तो ऐसे काट के चम्मच से इसका पल्प निकाल लेंगे। ये आम बहुत मीठा है तो पेस्ट के लिए सिर्फ़ एक चौथाई कप चीनी ही काफ़ी है, लेकिन अगर आपके आम में मिठास कम है तो आप थोड़ा ज़्यादा चीनी भी यहाँ पे ले सकते हैं। और दोनों साइड निकालने के बाद ये गुठलियों में से जितना हो सके हम ये पल्प निकाल लेंगे। और अभी डालेंगे इसमें दूध। तो करीबन पौना एक कप दूध मैं इसमें अभी डाल रही हूँ और एक चुटकी नमक भी। इससे मिठाई का टेस्ट बहुत ज़्यादा बैलेंस रहता है। तो अभी इसे पीस के बिल्कुल स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। ये देखिए, बिल्कुल ऐसी कंसिस्टेंसी इसकी होनी चाहिए। ये ना तो बहुत पतला है और ना ही बहुत ज़्यादा गाढ़ा। और अब इस अप्पे पैन को थोड़ा सा घी से ग्रीस कर लेंगे। इसे बैटर पैन के साथ चिपकेगा नहीं। और अब एक एक चम्मच करके बैटर को इस अप्पे पैन में डाल देंगे। इस बैटर को डीप फ्राई करके आप पकोड़े जैसा भी बना सकते हैं, लेकिन अप्पे पैन में सेक लेने से ये बहुत ही कम घी में बन जाएगा। और हो सके तो आप इसे घी से ही सेकना, तेल मत यूज़ करना। और अब इस पैन को ढक के लो फ्लेम पर पाँच मिनट पका लेंगे। ये देखिए, नीचे से ये सीख चुका है। तो अब इन सबको पलट देंगे और ऐसे ही एक दो बार पलट पलट के चारों तरफ़ से इन्हें अच्छे से सेक लेंगे। अभी पैन को हमें ढकना नहीं है, बस लो फ्लेम पर इसे चारों तरफ़ से अच्छे से सेक लेना है। ये देखिए, ये मैंगो सूजी के अप्पे चारों तरफ़ से अच्छे से सीख चुका है। तो अभी इन्हें हम निकाल लेंगे। और अगर आपके पास ऐसे अप्पे पैन नहीं है तो भी आप इसे बहुत ही आसानी से बना सकते हैं। बस कोई भी नॉन स्टिक पैन में पहले आप थोड़ा सा घी ग्रीस कर लेना और फिर एक एक चम्मच बैटर लेके इसे पैन केक की तरह फैला देना। और फिर सेम प्रोसेस में लो फ्लेम पर पहले ढक के पाँच मिनट और फिर एक दो बार पलट के अच्छे से पाँच सात मिनट और सेक लेना। इसे शेप ज़रूर अलग बनेगा, लेकिन टेस्ट में कोई भी डिफरेंस नहीं आएगा।
और अब कढ़ाई में लेंगे आधा कप पानी और इसके साथ में डालेंगे दो कप दूध। मतलब ये आधा लीटर दूध है। और अब फ्लेम को हाई करके दूध में उबाल आने देंगे। और तब तक ये मैंने आधा कप सेवई ली है। ये पहले से ही रोस्ट किया हुआ है तो कलर देखिए इसका थोड़ा डार्क है। अगर आप कच्चा सेवई लेते हैं तो थोड़ा सा उसे घी से रोस्ट करके लेना। तो ये सारे सेवई को मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका दरदरा सा पाउडर बना लेंगे। और इधर देखिए दूध में उबाल आ चुका है। तो मैंने ये फुल क्रीम दूध लिया है। आप चाहे तो नॉर्मल टोन मिल्क भी यहाँ पे ले सकते हैं या फिर गाय की दूध भी ले सकते हैं। और अब फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें डालेंगे चार कुटी हुई हरी इलायची, कुछ केसर के धागे और एक चौथाई कप चीनी। और अब लो फ्लेम पर ही इसे थोड़ी देर चलाते हुए थोड़ा सा गाढ़ा बना लेंगे। और साइड में ये जो मलाई जम रहा है, इसे कलची से खरोचते हुए दूध में मिलाते जाएँगे। ये देखिए, दूध का टेक्सचर थोड़ा बहुत चेंज हो चुका है। तो इसे मैंने करीबन पाँच से सात मिनट उबाला है। और इधर जो सेवई को मैंने पीस के रखी थी, ये देखिए, ये बिल्कुल भी पाउडर नहीं बना है। इसे मैंने ऐसे ही दरदरा ही पीसा है। तो इसे भी मैं दूध में डाल दूँगी। और करीबन तीन से चार मिनट इसे दूध के साथ पकाएँगे। इसे सेवई अच्छे से पक जाएगा और फूल भी जाएगा और ये दूध काफ़ी गाढ़ा भी बन जाएगा। बस आप ध्यान रखना, इसमें कोई गुठलियाँ ना पड़े और सेवई की जगह पे यहाँ पे आप मखाने को भी पीस कर भी डाल सकते हैं। तभी मखाने को भी थोड़ा सा घी में भून के लेना। ये देखिए, अभी ये बिल्कुल रबड़ी जैसा बन चुका है। तो अभी इसे हमें और नहीं पकाना है, क्योंकि ठंडा होते होते ये और भी ज़्यादा गाढ़ा हो जाएगा। तो फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और ये गर्मा गर्म रबड़ी को इस मैंगो अप्पे के ऊपर डाल देंगे। आप चाहे तो इस रबड़ी में कोई भी ड्राई फ्रूट्स डाल सकते हैं। और गार्निशिंग के लिए मैं थोड़ा सा पिस्ता ऊपर से डाल रही हूँ। आप चाहे तो दूसरा कोई भी नट्स यहाँ पे डाल सकते हैं। और इसे आप अभी सर्व कर सकते हैं, लेकिन हो सके तो थोड़ी देर इसे फ्रिज में रख देना। ठंडा ठंडा इस मिठाई को खाने में और भी बढ़िया लगेगा। तो दोस्तों, ये बिल्कुल नई और अनोखी मिठाई की रेसिपी आपको कैसी लगी मुझे ज़रूर बताना। चलिए मिलते अगले नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।